एक लड़की है 13 साल की, नाम है कुसम, जो दिल्ले में रहती हैं, वह बाकी सभी 13 साल की लड़कियों से अलग है वह इसलिए क्योंकि कुसम पर 4 भाई बहनों को संभालने की उन्हें पालने की जिम्मेदारी है वह देहारी मस्दूरी करती हैं, और जैसे दैसे अपना और अपने छोटे भाई बहनों का पेट पालती है अपने छोटे बहनों के संभालने के चक्कर में उसका स्कूल तक छूड़ गया है ऐसा नहीं है कि कुसुम और भाई बैनों के माबाप दुनिया में नहीं है या गाउ में रहते हैं बलकि बदनामी के डर से माबाप ने अपने सभी बच्चों को छोड़ दिया था दरसल छे मैने पहले कुसुम का बड़ा भाई पडोस के गाव की लड़की के साथ भाग गया था जिसके बाद उस गाव के लोगों ने कुसुम के माता पिता पर दबाव डाला गाव वाले माबाप की बदनामी करने लगे बदनामी के डर से माबापने गाव छोड़ दिया अब कुसुम पूरे दिन मेनत करके रोज द्यारी कर दिन का 200 से लेकर 250 उर्पे कमाती है इन्यू पैसों से वो अपने छोटे भाईबनों का पेट बालती है यही नहीं वो अपने छोटे भाईबनों को पड़ा भी रही है कुसुम के छोटे भाई सुरेश जो की अभी सिर्फ 11 साल का है उसको टीबी है उसकी हालत बहुत खराब है कुपोशन की वज़े से उसकी हालत ऐसी हो गए है कि वह बीना हाथ लगाए अपनी गर्दन नहीं हुडा सकता इन सभी हालातों को खुद अकेले संभालती है 13 साल की कुसुम 13 साल की इस बच्ची को देखकर हमें ये प्रेवना मिलती है कि किसी भी कठीन परिश्रम में हमें हार नहीं माननी चाहिए 13 साल की इस लड़की को MHL मोटिवेशन दिल से सलाम करता है मेरी सरकार से गुजारिश है कि कुसुम जैसी लड़की को सरकार की तरफ से मदद मिलने चाहिए ताकि वह अपनी शिक्षा और अपने भाईयों का पालन पोशन कर सके धन्यवाद बने रहे हमारे साथ ऐसे ही नए मोटिवेशनल वीडियो देखने के लिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चानल ताकि आपको मिलते रहे हैं नए अपडेट्स हमारे नेक्स वीडियो के तो तिल दिन बाई बाई